नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Biharinonstopnews में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। मुजफ्फरपुर पहुंचे पप्पू यादव, आंख की रोशनी खोने वालों को दी मदद। मुजफ्फरपुर के आई हॉस्पिटल में मोतियाबिंद का ऑपरेशन कराने वाले कई लोगों की आंख की रोशनी अब तक जा चुकी है। करीब 65 लोगों की आंखों की रोशनी आने की बजाय चली गई है। अब तक 15 लोगों की आंखें निकाली जा चुकी है। संक्रमण का यह कहर ऐसा है कि लोग मुजफ्फरपुर आई हॉस्पिटल में लगाए गए फ्री मोतियाबिंद सर्जरी कैंप का नाम लेते ही सिहर उठते हैं। ऐसे में अब इस मामले को लेकर जन अधिकार पार्टी के अध्यक्ष पप्पू यादव ने पहल की है। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव मुजफ्फरपुर पहुंचे। वहां आई हॉस्पिटल में मोतियाबिंद की सर्जरी के दौरान अपनी आंख गंवाने वाले लोगों से मुलाकात की। पप्पू यादव ने पीड़ितों को अपनी तरफ से आर्थिक मदद की। पप्पू यादव ने इस मौके पर नीतीश सरकार को जमकर लताड़ लगाते हुए कहा है कि बिहार में ऐसे फर्जी नर्सिंग होम और करप्ट हॉस्पिटल की भरमार है। मैंने इसके खिलाफ लड़ाई शुरू की थी, लेकिन सरकार में बैठे लोगों की साठगांठ से यह पूरा धंधा चल रहा है। पप्पू यादव ने इस मामले में सरकार से जल्द एक्शन की मांग की है। सिविल सर्जन से भी इस मामले पर पप्पू यादव ने बातचीत की। पप्पू यादव ने मांग की है कि सरकार उन पीड़ितों को 2 लाख का मुआवजा दे जिनकी आंख की रोशनी मोतियाबिंद के ऑपरेशन के दौरान चली गई है। इस मामले में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने भी संज्ञान लिया है। मानव अधिकार आयोग ने इस मामले में 4 हफ्ते के अंदर राज्य के मुख्य सचिव से जवाब मांगा है। बिहार में 4 लाख बच्चों ने नहीं भरा मैट्रिक का फॉर्म, कोरोना महामारी ने बदल दिए हालात। 2022 में होने वाली बिहार बोर्ड की मैट्रिक परीक्षा में शामिल होने के लिए फॉर्म भरने का समय अब खत्म हो चुका है, लेकिन करीब 4 लाख छात्र छात्राओं ने फॉर्म नहीं भरा है, जबकि लगभग 17 लाख छात्र छात्राओं को 2022 की मैट्रिक परीक्षा में भाग लेने के लिए रजिस्ट्रेशन हुआ था। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने अभी कोई आधिकारिक आंकड़ा जारी नहीं किया है कि कितने विद्यार्थियों ने फॉर्म नहीं भरा है। वहीं सूत्रों के मुताबिक वह संख्या 25 से 30% तक हो सकती है। इतने विद्यार्थी 2022 की मैट्रिक परीक्षा में शामिल होने से अब वंचित रह जाएंगे। आपको बता दें कि पिछले कई वर्षों से यह संख्या महज 50 से 60 हजार ही रहती थी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने 14 अगस्त 2021 से परीक्षा फॉर्म भरने की शुरुआत की थी। समिति की ओर से 3 नवंबर 2021 तक कुल 8 बार परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि को बढ़ाया गया था, लेकिन फिर भी बड़ी संख्या में परीक्षा फॉर्म नहीं भरे गए हैं।
कई पंचायतों के परिणाम आए सामने, डिप्टी सीएम के भाई को सांसद के भाई ने हराया। 9वें चरण के मतदान का नतीजा अब सामने आ गया है। मतगणना का कार्य सुबह 8 बजे से ही चल रहा था। पश्चिमी चंपारण के वाल्मीकि नगर का रिजल्ट भी सामने आ गया है। सांसद सुनील कुमार के भाई मनोज कुमार कुशवाहा पंचायत चुनाव जीत गए हैं। वहीं बिहार के उप मुख्यमंत्री रेणु देवी के भाई अनिल कुमार को हार का मुंह देखना पड़ा है। रिजल्ट सामने आते ही कहीं खुशी तो कहीं गम का माहौल बना हुआ है। बिहार के उप मुख्यमंत्री रेणु देवी के भाई अनिल कुमार को सांसद सुनील कुमार के भाई मनोज कुमार कुशवाहा ने पराजित कर दिया है। पश्चिमी चंपारण के नौतन प्रखंड के जिला परिषद के क्षेत्र 35 से मनोज कुमार कुशवाहा चुनाव जीत गए हैं। वहीं बात यदि पूर्वी चंपारण की करते हैं तो यहां पूर्व मंत्री अवधेश कुशवाहा के रिश्तेदार संध्या तराना ने मुखिया का चुनाव जीत लिया है। तो वहीं पूर्वी चंपारण में पूर्व विधायक राजू तिवारी की भाभी रमावती देवी ने भी पंचायत चुनाव में जीत हासिल की है। विधायकों के सम्मान पर नीतीश के सामने आए नीतीश, विधानसभा में विकास योजनाओं में तरजीह नहीं मिलने का मामला उठाया। बिहार विधानसभा में बेहद रोचक घटनाक्रम देखने को मिला। यहां मुख्यमंत्री Nitish Kumar के सामने एक और नीतीश खड़े हो गए। दरअसल बीजेपी विधायक के नीतीश मिश्रा ने सरकार से ध्यानाकर्षण के जरिए ग्रामीण कार्य विभाग की योजनाओं के शिलान्यास और उद्घाटन में विधायकों को नहीं बुलाए जाने का मामला उठाया है। नीतीश मिश्रा समेत अन्य सदस्यों की तरफ से दी गई ध्यानाकर्षण सूचना पर ग्रामीण कार्य मंत्री जयंत राज ने जवाब दिया। नीतीश मिश्रा सदन में कह रहे थे कि ग्रामीण कार्य विभाग की तरफ से प्रधानमंत्री सड़क ग्राम योजना के तहत जिन सड़कों का शिलान्यास और उद्घाटन किया जाता है उसकी जानकारी तक के विधायकों को नहीं दी जाती। बीजेपी विधायक ने यह भी कहा है कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar योजनाओं का उद्घाटन करते हैं, लेकिन स्थानीय विधायक होने के बावजूद इस बात की जानकारी नहीं होने से विधायकों का सम्मान कम होता है। बीजेपी विधायक के इस सवाल के जवाब को लेकर कई अन्य सदस्यों ने भी सदन में आपत्ति जताई। कांग्रेस के विजय शंकर दुबे, RJD के अवध बिहारी चौधरी, माकपा माले के महबूब आलम ने भी सदन में आरोप लगाया है कि उद्घाटन और शिलान्यास जैसे कार्यक्रम में विधायकों को तवज्जो नहीं दी जाती है। बिहार में पुलिसकर्मियों के तबादले पर बड़ा आदेश, किसी भी पुलिस अधिकारी की नहीं होगी गृह जिले में पोस्टिंग। बिहार के जिला पुलिस में 6 साल से पोस्टेड सिपाही से लेकर इंस्पेक्टर तक का तबादला होगा। यह प्रक्रिया 10 दिनों में जारी करने का फरमान जारी किया गया था। इसके ठीक 2 दिन बाद बिहार में पुलिसकर्मियों के तबादले को लेकर डीजीपी ने एक नया आदेश जारी किया है। नए आदेश में डीजीपी ने स्पष्ट किया है कि किसी भी पुलिस पदाधिकारी या कर्मी की तैनाती उसके गृह जिले में नहीं की जाएगी। जिस जिले में कोई पदाधिकारी पहले काम कर चुके हैं उन्हें फिर उस जिले में पदस्थापित नहीं किया जाएगा, भले ही उनका कार्यकाल कितना भी छोटा क्यों ना हो। डीजीपी एसके सिंघल ने 6 साल से एक ही जिले में काम कर रहे पुलिस अधिकारियों और कर्मियों को 10 दिनों के अंदर दूसरी जगहों पर भेजने का निर्देश जारी किया था, लेकिन इसके ठीक 2 दिन बाद डीजीपी ने अब एक नया आदेश जारी किया है। नए आदेश में डीजीपी ने स्पष्ट किया है कि किसी भी पुलिस पदाधिकारी या कर्मी की तैनाती उसके गृह जिले में नहीं की जाएगी। जिस जिले में कोई पदाधिकारी पहले काम कर चुके हैं उन्हें फिर से उस जिले में पदस्थापित नहीं किया जाएगा, भले ही उनका कार्यकाल कितना छोटा क्यों ना हो। बिहार के 680 इंजीनियरिंग छात्र छात्राओं का हुआ प्लेसमेंट, मंत्री सुमित सिंह ने दी बधाई। बिहार के 680 इंजीनियरिंग छात्र छात्राओं का कैंपस प्लेसमेंट हुआ। इन छात्रों को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री सुमित कुमार सिंह ने बधाई दी है। उन्होंने कहा है कि अपने हुनर और मेहनत के बदौलत इन छात्र छात्राओं ने बिहार का नाम रोशन किया है। आपको बता दें कि मीडिया से बातचीत करते हुए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री सुमित कुमार सिंह ने 15 साल पहले के बिहार की स्थिति और वर्तमान की स्थिति को एक एक करके बताया। पहले क्या क्या समस्या लोगों को झेलनी पड़ती थी, इसके बारे में भी उन्होंने अपनी बातें रखी। सुमित सिंह का कहना था कि एक समय था जब बिहार के बच्चे पढ़ाई के लिए दूसरे प्रदेशों में जाते थे। बिहार में उच्च शिक्षा का व्यवस्था को चौपट करके रख दिया गया था। उस दौर में युवाओं का उज्जवल भविष्य कभी सरकार की प्राथमिकताओं में शामिल नहीं था। शिक्षा व्यवस्था में घोटाला और नौकरी में जबरदस्त धांधली का पर्याय बनकर बिहार रह गया था। छात्रों को डिजिटल डिग्री व सर्टिफिकेट नहीं देने को लेकर पटना हाईकोर्ट हुआ सख्त। Central University of South Bihar के रजिस्ट्रार को किया तलब। पटना हाईकोर्ट ने छात्रों की मांग पर डिजिटल डिग्री व सर्टिफिकेट को जारी नहीं किए जाने के मामले पर Central University of South Bihar के रजिस्ट्रार को तलब किया है। अभिषेक आनंद व अन्य छात्रों की तरफ से दायर रिट याचिका पर जस्टिस PB Bajranthi ने सुनवाई करते हुए रजिस्ट्रार को अगले हफ्ते कोर्ट में उपस्थित होकर स्थिति स्पष्ट कराने का निर्देश दिया है। याचिकाकर्ताओं में एक छात्र गौरव कुमार ने खुद ही इस मामले पर कोर्ट में बहस किया। गौरव ने कोर्ट को बताया कि पिछले एक साल से यूनिवर्सिटी कार्यालय ने याचिकाकर्ताओं की डिजिटल डिग्री व सर्टिफिकेट के निर्गत करने के आवेदन को लंबित कर रखा है। जब भी यूनिवर्सिटी से पूछते हैं तो वे इसे कभी केंद्र सरकार की तो कभी यूजीसी का मामला बताते हुए टाल मटोल करते रहते हैं। बताया जा रहा है कि हाईकोर्ट ने पिछली सुनवाई में यूनिवर्सिटी को आदेश दिया था कि छात्रों की डिजिटल सर्टिफिकेट निर्गत नहीं करने का कारण स्पष्ट रूप से उल्लेखित करते हुए जवाबी हलफनामा दायर करे। विधान परिषद के सुरक्षा कर्मियों ने पत्रकारों से की बदसलूकी, विपक्ष के प्रदर्शन का कवरेज करने से रोका। विधानमंडल के शीतकालीन सत्र के दौरान राज्य विधान परिषद पोर्टिको के उस वक्त अजीबोगरीब स्थिति पैदा हो गई जब पत्रकारों को सुरक्षा कर्मियों ने धक्के देकर निकालना शुरू कर दिया। लगभग 12 बजे सदन की कार्रवाई शुरू होने के ठीक पहले विपक्ष प्रदर्शन कर रहे थे। प्रदर्शन का नेतृत्व पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी कर रही थी। पोर्टिको में हो रहे इस प्रदर्शन को पत्रकार भी कवर कर रहे थे, लेकिन सुरक्षा कर्मियों को यह बात नागवार गुजरी। उन्होंने सदन पोर्टिको से धक्के देकर पत्रकारों को बाहर निकालना शुरू कर दिया। इस दौरान कई पत्रकारों को चोटें भी आई। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के कुछ पत्रकारों का कैमरा और मोबाइल भी टूट गया। इससे नाराज पत्रकार वहीं धरने पर बैठ गए।
जमीन खरीद बिक्री को लेकर बड़ा बदलाव करने जा रही है नीतीश सरकार। विधानसभा के मौजूदा सत्र में पेश होगा विधेयक। बिहार सरकार में जमीन की खरीद बिक्री को लेकर अब बड़े बदलाव की तरफ आगे बढ़ने की तैयारी में है। राज्य में जमीन की खरीद बिक्री के साथ नक्शा भी अब बदल जाएगा। इसके लिए सरकार स्पेशल म्यूटेशन शुरू करने जा रही है। सरकार की तरफ से इसके लिए कानून में आवश्यक बदलाव भी किया जाएगा और इससे जुड़े विधेयक सरकार विधानसभा के मौजूदा शीतकालीन सत्र के दौरान पेश करने वाली है। सरकार की तरफ से बिहार भूमि दाखिल खारिज संशोधन विधेयक सदन में पेश किया जाएगा। इसमें विधेयक के पास होते ही व्यवस्था में बदलाव हो जाएगा। नई व्यवस्था में खरीद बिक्री होने के साथ आमीन प्लॉट पर जाकर भू नक्शा सॉफ्टवेयर से संबंधित प्लॉट के खरीदार के मुताबिक उसका विभाजन कर देगा। उसका प्री म्यूटेशन स्केच बनाकर अंचल में इस काम के लिए बाकी की प्रक्रिया पूरी कराई जाएगी। इसके साथ ही जमाबंदी के आंकड़ों में परिवर्तन हो जाएगा। एक जमीन की खरीद बिक्री के बाद गाँव का नक्शा भी अपडेट कर दिया जाएगा। इस पूरी प्रक्रिया के बाद प्लॉट का नक्शा शुद्धि पत्र के साथ अटैच कर जारी कर दिया जाएगा। हर जमीन की चौहद्दी के बारे में भी पूरी जानकारी होगी। बिहार में लेक्चरर भर्ती के लिए इंटरव्यू 7 December से बीपीएससी ने जारी किया शेड्यूल। बिहार लोक सेवा आयोग ने लेक्चरर भर्ती 2016 परीक्षा में सफल हुए अभ्यर्थियों के लिए इंटरव्यू की तिथि घोषित कर दी है। बीपीएससी के नोटिस के अनुसार अलग अलग विषयों के लेक्चर पद के लिए इंटरव्यू 7 December से 16 December 2021 तक होगा। लेक्चरर भर्ती 2016 की परीक्षा में पास हुए उम्मीदवार बीपीएससी की वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in पर जाकर इंटरव्यू शेड्यूल डाउनलोड कर सकते हैं। अधिसूचना के अनुसार 7 December 2021 को हिंदी विषय के इंटरव्यू का आयोजन किया जाएगा। आखिरी में सामाजिक विज्ञान के लिए 12 December से 16 December तक इंटरव्यू होंगे। इंटरव्यू का आयोजन विषयों के हिसाब से दो पालियों में होगा। पहली पाली सुबह 10:30 बजे से और दूसरी पाली दोपहर 2:30 से शुरू होगी। बीपीएससी लेक्चरर भर्ती 2016 के इंटरव्यू के लिए एडमिट कार्ड एक सप्ताह पूर्व जारी किए जाएंगे। उम्मीदवार बिहार लोक सेवा आयोग की वेबसाइट से इसे डाउनलोड कर सकेंगे। लेक्चरर भर्ती इंटरव्यू के लिए एडमिट कार्ड डाक के जरिए घर पर नहीं भेजे जाएंगे। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।